नमस्कार। छाया मत छूना लिखा है गिरिजा कुमार माथुर ने। आज हम इसकी व्याख्या कर रहे हैं बिल्कुल संक्षिप्त में। छाया का मीनिंग होता है पुरानी यादें। कवि कहता है कि पुरानी यादों को याद मत करो, अन्यथा आप डबल दुखी हो जाओगे, दूने दुखी हो जाओगे। दूना यानी दो गुना। जीवन में है सुरंग, सुरंग यानी रंग बिरंगी, सुधियाँ यानी यादें, सुहावनी यानी मन को भावन लगने वाली। सभी के जीवन में रंग बिरंगी यादें बसी हुई हैं जो हमारे मन को भाती हैं। छवियों की चित्र गंध फैली मन भावनी, और उन यादों की चित्र गंध यानी हमारे मन में एक चित्र व्याप्त रह जाता है जो हमें बहुत ही अच्छा लगता है, मन को भावन लगता है। तन सुगंध शेष रही, उनकी यादों की सुगंध हमारे मन में शेष रह जाती है। और बीत गई यामिनी, यामिनी यानी काली रात, काली रात बीत चुकी है लेकिन अभी भी उन बातों की सुगंध हमारे तन में बसी हुई है। कुंतल के फूलों की याद बनी चांदनी। कुंतल यानी यहाँ पर होते हैं लंबे बाल, केश, बालों को कुंतल कहा है। बालों में जो फूल लगे हुए थे उनकी याद चांदनी रात बनकर रह गई है। भूली सी एक छुअन बनता जीवित क्षण। हमारी जो पुरानी यादें हैं वो हमें भूल सी गई हैं। छुअन यानी स्पर्श, वो हमें हर क्षण एक जो है हमारा जीवित जो क्षण है वो हमें भूला हुआ सा लगता है। दूसरे स्टैंजा में कवि कहता है यश, यश है या ना वैभव है, मान है ना सरमाया। यानी हमारा कोई नाम नहीं है, वैभव नहीं है, यश नहीं है, कोई पूंजी नहीं है, मान सम्मान नहीं है। जितना ही दौड़ा तू उतना ही भरमाया। भरमाया यानी भ्रमित होना, जितना आप दौड़ते हो उतना ही आप अधिक भ्रमित होते हो। प्रभुता का शरणबिंब, प्रभुता का शरणबिंब क्या है? यानी आप सत्ता की प्राप्ति करना चाहते हो, कोई चीज प्राप्त करना चाहते हो। यह मृग तृष्णा है। मृग तृष्णा यानी धोखा है, लेकिन यह केवल कैसा है कि धोखा खाना है। बड़प्पन का एहसास होना, प्रभुता का शरणबिंब है बड़प्पन का एहसास होना। बड़प्पन का यदि आप एहसास लेकर के चलते हो तो हमेशा धोखे में आ जाते हो, क्योंकि यह एक मृग तृष्णा है। हर चंद्रिका में छिपी एक रात कृष्णा है। चंद्रिका यानी चांदनी रात। हर चांदनी रात के बाद एक काली अमावस्या जरूर आती है। कृष्णा यानी काली। जो है यथार्थ कठिन उसका तो कर पूजन, छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। यथार्थ यानी वास्तविक जो चीज़ है, आपके जीवन की वास्तविकताएं हैं, लेकिन वो कठिन है, कठिन है फिर भी उसका आपको पूजा करनी चाहिए, उसकी आपको पूजन करनी चाहिए। पूजा करेंगे तो आपकी कठिनाइयाँ जो हैं वो समस्त कठिनाइयाँ दूर हो जाएंगी। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। कभी भी पुरानी यादों को याद मत करना, क्योंकि इससे आपका मन दोगुना दुखी हो जाएगा, यह कवि कहता है।
थर्ड स्टेंजा में कवि कहता है कि छाया मत छूना मन होगा दुख दूना, दुविधा हत साहस है दिखता है पंथ नहीं। दुविधा हत साहस यानी साहस होते हुए भी दुविधाग्रस्त हैं। साहस भी है लेकिन साथ में दुविधा भी है, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है। पंथ यानी रास्ता। देह सुखी हो पर मन के दुख का अंत नहीं। देह को आराम है, सभी सुख सुविधाएं मिली हुई हैं, लेकिन मन में जो दुख व्याप्त है उसका कोई अंत नहीं है। दुखा न चांद खिला शरद रात आने पर। दुख इस बात का है कि शरद रात्रि आ चुकी है, सर्दी की रात आ गई है, लेकिन उस वक्त चांद नहीं खिला है जब उसकी ज़रूरत है। यानी खुशियाँ तब नहीं मिली हैं जब उनकी ज़रूरत होती है। क्या हुआ जो खिला फूल रस बसंत बीत जाने पर। क्या फ़ायदा जब फूल खिला और बसंत बीत चुकी है, यानी खुशियाँ जब नहीं चाहिए हों तब ना मिले, तब वो अच्छी नहीं लगती हैं। जो ना मिला भूल उसे कर तू भविष्य वर्ण। जो आपको मिला नहीं है उसको भूल करके भविष्य का वर्ण करना चाहिए, यानी भविष्य का स्वागत करना चाहिए। कवि यह कहता है छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। पुरानी यादों को कभी भी याद मत करना, क्योंकि इसके आभास से आपका मन दोगुना दुख हो जाएगा, आपके दुख दुगने बढ़ जाते हैं। कवि ने सुख भरे भविष्य के लिए परिश्रम करने की प्रेरणा दी है और दुख की घड़ियों में सुखद पलों को याद नहीं करने का परामर्श दिया है।